हेलो फ्रेंट्स आज हम आप व्यू के एक्जामपल सॉल्फ करेंगे हैं तो अपन को दिया हुआ है ए बराबर ये और बी बराबर ये और अपन को निकाल ला है ए प्लस बी तो अपन क्या करेंगे ए प्लस बी बराबर हो जाएगा ए बी माइनस बी ए प्लस ए बी बी ए तो आंसर क्या हो जाएगा अपना ए प्लस ए बी प्लस बी माइनस बी प्लस बी और ए प्लस ए मतलब इसको इस से जोड़ेंगे इसको इस से जोड़ेंगे इसको इस से और इसको इस से फेरा तो ये हो गय सकते हैं A plus A क्या हो गया 2A B plus B हो गया 2B यह हो गया 0 और A plus A क्या हो गया 2A तो यह हो जाएगा अपना एक्जैक्ली आंसर ठीक है अब अपने पास दूसरा कॉस्चिन दिया है A बराबर यह और B बराबर यह तो अपन को क्या गयात करना है A plus B तो A plus B बराबर क्या हो जाएगा A square plus B square किसे जोड़ेगा 2A B से तो यह हो जाएगा A square plus B square plus 2A B यह जोड़ेगा इस से, तो हो जाएगा b² plus c² plus 2bc, यह वाला जोड़ेगा इस से, तो a² plus c² minus 2ac, और यह किस से जोड़ेगा? इस से, तो हो जाएगा a² plus b² minus 2ab, है न? तो यह क्या होता है A² प्लस B² प्लस 2A भी क्या होता है तो A प्लस B का क्या होता है यह होल स्केर होता है यह किसका फॉर्मूला है B प्लस C का होल स्केर यह किसका फॉर्मूला है A माइनस C का होल स्केर और यह किसका फॉर्मूला है a minus b का whole square है न तो यह हो गया अपना answer अब अपने पास अगला question दिया है a बराबर ही है और b बराबर ह innocence अपनको क्या गयात करना है a plus b गयात करना है तो a plus b क्या हो जाएगा cos square x plus sin square x sin square x plus cos square x यह हो जाएगा sin square x plus cos स्क्वेर एक्स और यह जाएगा साइन स्क्वेर एक्स प्लस स्क्वेर एक्स तो यह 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 किसके बरावर होता है यह फॉर्मूला होता है तो यह होगे यह वन के बरावर होगे यह भी क्या होगा वन के बरावर यह भी वन और यह भी वन यह होगा अपना आंसर फॉर्मूला क दिया हुआ है ए बराबर ये और बी बराबर ये तो अपन को ग्याद करना है 3A-5B इक्वाल टू क्या होगा तो इसके लिए अपन को क्या करना पड़ेगा पहले 3A निकालना पड़ेगा तो इसमें 3 का गुणा करेंगे अपन ये ये अपन को दिया हुआ है तो इसमें अपन किसका गुणा करेंगे 3 का तो ये किसके बरावर जाएगा 3 का जब अंदर गुणा करेंगे तो ये जाएगा 2, 3, 5 यह इसके बरावर हो जाएगा है ना अब आपन को क्या ग्यात करना है फाइब फाइब का बी में इंटू करना है तो जब फाइब का इंटू अंदर करेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह क्या हो जाएगा फाइब का इंटू जब अपन अंदर करेंगे यह हो गया टू थ्री फाइब वन टू फॉर अब आपन निकालेंगे थ्री ए माइनस फाइब बी तो थ्री अपन को दिया हुआ है मतलब आपन निकाल चुके हैं यह है टू थ्री फाइब वन टू फॉर यह सेवन सिक्स टू माइनस करेंगे अपन टू थ्री फाइब वन टू फाइब और सेवन सिक्स टू तो यह हो जाएगा टू में से टू गया यह हो गया जीरो यह थ्री में से थ्री गया यह हो गया जीरो फाइब में से फाइब गया यह हो गया जीरो वन में से बन गया क्या हो गया यह जीरो टू में से टू गया जीरो जेवन में से सेवन गया जीरो सिक्स में से सिक्स गया ज 2 में से 2 गे 0, 4 में से 5 के माइनस 1 है ना यहां हमें स्टेक हो गई थी थोड़ी थी यहां यह अपने पास अगला कॉस्चिन दिया हुआ है ए वराबर यह एक्स वराबर ग्याद करना है और जहां आपने पास दिया हुआ है x plus a equal to 0 तो अपन क्या करेंगे x plus a equal to 0 अपन दिया हुआ है तो अपने इसको क्या लिख सकते हैं x plus a plus minus a लिख सकते हैं और इसको क्या लिख सकते हैं 0 plus minus a तो यह क्या हो जाएगा यह इसी के परावर होगा तो अब अपने पास यह क्या हो गया x plus a और minus a cancel हो गया cancellation lock up आलन करता ही अपन बढ़ चुके है तो यह cancel हो गया और यहाँ पर क्या बच्चा minus a तो अपने पास a की value क्या है दी होई है तो अपन इसको लिख सकते है minus 1 into 2 a तो यह जाएगा 1 minus 1 4 3 8 9 तो अपने पास x की value क्या आ गई यह हो गई minus 1 यह हो गई 1 minus 4 minus 3 minus 8 और यह हो गया minus 9 यह हो गया अपना answer है नब अब अपने पास question दिया हुआ है यह इसको अपने को क्या करना है सरल करना है जितना छोटा हो सके उतना करना है तो अब इस cos theta का एपन इसमें into करेंगे और sin theta का इसमें into करेंगे और दोनों को जोड़ेंगे तो यह क्या हो जाएगा तो यह क्या होगे अपने पास अपन इसका अंदर into कर दिये अब अपन को दोनों को जोड़ना है तो cos square theta plus sin square theta यह हो जाएगा इसके बाद हो जाएगा cos theta sin theta minus sin theta cos theta यह हो गया माइनस sin theta cos theta plus sin theta cos theta और यह हो गया cos square theta plus sin square theta अब अपने को पता हो है सबको पता होना चाहिए cos square theta plus sin square theta क्या होता है यह होता है वन के बराबर तो यह हो जाएगा वन यह दोनों क्या है एक जैसे हैं और माइनस है तो यह होगा जीरो यह जीरो यह बन यह होगा अपना अंसर ठीक है अब अपने पास अगला question दिया हुआ है A बराबर ये B बराबर ये अपन को क्या ग्याद करना है 2 A minus B तो A में अपन किसका गुणा करेंगे 2 का गुणा करेंगे तो 2 A आजाएगा तो 2 का जब इसमें इन 2 करेंगे 1 2 3 2 3 1 तो ये क्या हो जाएगा 2 4 अपन को क्या ग्याद करना बी बी दिया हुआ है तो 2 A minus B जब करेंगे तो ये हो जाएगा 2 4 6 4 6 2 माइनस हो जाएगा 3 minus 1 3 minus 1 0 2 तो ये हो जाएगा 2 में से 3 कितना बचेगा minus 1 ये हो जाएगा 5 ये हो जाएगा 3 ये हो जाएगा 5 6 ये हो गया अपना answer अब देखो अपने पास बहुत अच्छा सा question आया है इसमें दिया हुआ है A बराबर ये B बराबर ये C बराबर ये तो अपन को निकालना है A plus B बराबर क्या होगा B minus C बराबर क्या होगा अपन को बताना है ये प्रूफ करना है कि A plus B बराबर A plus B minus C बराबर A plus B minus C ये दोनों बराबर होगे अपन को ये प्रूफ करना है तो A plus B बराबर क्या करेंगे अपने तो इन दोनों को जोड़ देंगे 2, 2, 5 क्या चाहेगा, 7, यह हो जाएगा 3, यह हो जाएगा, माइनस 1 और यह हो जाएगा 4, यह हो गया, अपने पास एक answer आगया, A प्लस B का है ना, अब अब अपन को क्या करना है, B माइनस C, B में से C को घटाना है, तो 3 में से 4 गया, कितने बचेगा, माइनस 1 बचेगा, यह हो जाएगा, माइनस 2, 0, 4, माइनस 1, 3, 1, 2, 0, यह हो गया, अपने पास एक आगया, अपन को क्या प्रूफ करना है, A प्लस B, माइनस C, A प्लस B, यह दिया होगा, अब इसमें अपन माइनस C करेंगे, तो a plus b से minus 3 करेंगे तो 4 में से 4 जाएगा क्या बचेगा 0 1 में से बन जाएगा क्या बचेगा 0 minus 1 में से minus 2 जाएगा minus 3 9 में 0 गया 9 2 में से 3 गया minus 1 7 में से 2 गया 5 3 में से 1 गया क्या बचेगा 2 minus 1 में से minus 2 जब जाएगा तो वो हो जाएगा plus का तो 2 में से minus 1 गया 1 और ये हो जाएगा 4 में से 3 जाएगा ये बच्चे गा 1 तो अब आपनको क्या निकलना है? A plus B minus C निकल गया, अब आपनको निकलना है A plus B minus C, ये B minus C गया हुए इसमें आपने A जोडेंगे, तो A को जब जोडेंगे, तो क्या हो जाएगा? 1 plus minus 1 हो जाएगा 0 यह हो जाएगा 0 यह हो जाएगा minus 3 यह हो जाएगा 9 यह हो गया minus 1 यह हो जाएगा 5 यह हो जाएगा 2 यह हो जाएगा 1 और यह हो जाएगा 1 तो यह हो गया equation 1 और यह हो गया equation 2 तो आपने देखते हैं equation 1 and 2 से क्या हो जाएगा a plus b minus c equal to क्या हो जाएगा a plus b minus c तो यह क्या हो गया अपना prove हो गया है यह question हो गया अब a question अपने पास आता है a बराबर यह दिया हुआ है तो इसका योच्छ प्रतिलूम ग्याद करो तो यह प्रतिलूम क्या होता है माइनस a को अपन क्या कहते है योज प्रतिलोम तो इसमें अपन माइनस का इंटू कर देंगे तो यह जाएगा 1 यह हो जाएगा 2 यह जाएगा 0 यह हो जाएगा माइनस 4 माइनस 3 और माइनस 1 यह हो जाएगा योज प्रतिलोम यह क्या है एक का योज प्रतिलोम अब अपने पास क्या एक अच्छा कोश्चन है जैसे कि ए बराबर दिया हुआ है भी बराबर दिया हुआ है तो बोला है दी बराबर अपन को पी क्यू आरेस टी यू इनके मान गयाद करना है अपने पास एक यह दिया हुआ है अपन इसको मान गयाद इसमें इनके मान रख के डी का मान गयाद करना है तो इसके लिए क्या करेंगे अपन एक ही जगह वैली रखेंगे तो अपन इसकी जगा इनका मांद रख देंगे यह हो गई A की वैल्यू यह माइनस टी तो माइनस वन का गुणा अपन किसमें करेंगे डी में और यह जीरो जीरो मैट्रिक्स है तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं तो यह इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह आजाएगा इसके यह माइनस को बुड़ा करें तो यह हो गया अब यह इसके बात क्या करेंगे अपन इन दोनों को प्लस करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस, टो-जीरो, 0 0 0 0 अब अब अपन को क्या करना है इसलिए इन दोनों के पनतुलना कर देंगे minus 2 minus p equal to 0 तो p बड़ाबर हो जाएगा minus 2 equal to 0 तो q बड़ाबर हो जाएगा 0 4 minus r equal to 0 तो r बड़ाबर क्या हो जाएगा 4 minus 1 minus s is equal to 0 तो s बड़ाबर हो जाएगा minus 1 9 minus t equal to 0 तो 2 जाएगा t बड़ाबर हो जाएगा 9 and 9 minus u equal to 0 तो u बड़ाबर हो जाएगा 9 तो यह d की value अपने पास आ जाएगी minus 2, 0, 4 minus 1, 9 and 9 यह होगा अपना answer यह होगा यह अपने पास d की value ठेक है अब अपने पास question दिया हुआ है a बराबर ये b बराबर ये और 2a प्लस 3x equal to 5b दिया हुआ है तो बोला है x की अपन को value बताना है तो इसके लिए अपन क्या करेंगे जो दिया है अपने पास 2a plus 3x equal to 5b ये दिया हुआ है तो अपन 3x equal to क्या कर देंगे 5b minus 2a तो तो अपन क्या करेंगे 5b का into कर देंगे a में 2 का into कर देंगे तो ये आ जाएगा इन दोनों को घटाएंगे तो 3x की value अपने पास ये आ गई अब 3x की value ये आ गई अपन को बोला है x की value गयात करना तो 3 को यहां पर लिका जाएंगे तो x की value क्या हो जाएगी ये हो जाएगी 6 by 3 हो जाएगी minus 10 by 3 12 by 3 14 by 3 minus 31 by 3 और ये हो जाएगी 7 by 3 है न तो ये हो गया अब ये हो गया 2 minus 10 by 3 और ये हो जाएगी ये हो गया अपना x की value ये हो गई अपना answer तो अभी तक अपने इतने example पढ़े इनसे exercise पूरी solve हो जाएगी है न तो अब अगली वीडियो में अगला exercise करेंगे करेंगी